लगातार हम दिखा रहे हैं, नतीजों का दिन है, बड़ा दिन है। 274 एनडीए ने जीत हासिल कर ली है, यानी कि बहुमत का आंकड़ा एनडीए पार कर चुका है। 274 जीतों पर जीत हासिल कर चुकी है, तो वहीं ये आंकड़ा दो सौ इक्यानवे तक पहुंचता हुआ दिख रहा है। उत्तर प्रदेश की बात कर ले तो कई केंद्रीय मंत्री, कई प्रदेश के मंत्री, उन्होंने चुनाव हार लिया है, वो उनको मात मिली है। और बात कर ले आगरा की, एक एक तस्वीर हम क्लियर कर रहे हैं, एक एक तस्वीर जहां पर नतीजे, जहां पर रुझान, वो क्लियर कर रहे हैं। शाम होते जा रही है और ऐसे में बहुत सी जगहों के नतीजे आ चुके हैं। आगरा लोकसभा से bjp के प्रत्याशी और केंद्रीय मंत्री प्रोफेसर sp singh baghel वो चुनाव जीते हैं। जीत दर्ज करने के बाद sp singh baghel ने News18 से खास बातचीत की। बातचीत में उन्होंने कहा क्या, ये आपको सुनाते हैं।
हमारे हाईकमान ने हमें टिकट दी, लड़ने लायक बनाया। तो मैं प्रधानमंत्री जी का, गृह मंत्री जी का, माननीय रक्षा मंत्री जी का, राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा जी का, हमारे महामंत्री संगठन बी एल संतोष साहब का, यूपी के सीएम साहब, यूपी के प्रदेश अध्यक्ष, यूपी के महामंत्री संगठन जी का मैं आभार प्रकट करना चाहूँगा कि दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी ने 10 साल में मुझे पांचवीं टिकट दी है। 14 लोकसभा, 17 विधानसभा, 19 लोकसभा, 22 विधानसभा और 24 लोकसभा। तो फिर मैं केंद्र सरकार की कल्याणकारी योजनाओं को का कारण बताऊंगा, राज्य की योजनाएं और राज्य का लॉ एंड ऑर्डर और बूथ अध्यक्ष से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष की सतत मेहनत और स्वयं मैं हम्म, कुछ अपवादों को छोड़कर लगभग अपनी लोकसभा में रोज रहा हूं। तो आगरा की महान जनता ने जो विश्वास व्यक्त किया है, जिन अपेक्षा, उम्मीद और आकांक्षाओं को लेकर के केंद्र सरकार और राज्य सरकार के सहयोग से उन उम्मीदों को पूरा करेंगे।
तो नतीजे लगातार जैसे जैसे क्लियर हो रहे हैं News18 पर हम आपको बता भी रहे हैं। इस वक्त हमारे खास मेहमान तमाम हमारे साथ मौजूद है। हमारे साथ मौजूद है रमाकांत मिश्रा जी, स्पोक्स पर्सन है bjp के, लोधी राकेश राजपूत हैं, नेशनल सचिव हैं, सेक्रेटरी हैं समाजवादी पार्टी के, सौरभ दुबे हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले रमाकांत मिश्रा जी, थोड़ी देर बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी bjp कार्यकर्ताओं को संबोधित करने वाले हैं, क्या कहने वाले हैं आप, क्या कुछ अंदाजा लगा रहे हैं, क्या कहेंगे?
और देखिए मैंने कहा यहाँ पर प्रधानमंत्री जी का एक हमेशा से ही आपने देखा होगा 2014 में भी, 2019 में भी और 2024 के अंदर भी हमने देखा है जो कि हमेशा से ही कार्यकर्ताओं का संबोधन जब रिजल्ट आता है और उस शाम को निश्चित तौर पर कार्यकर्ताओं को संबोधन करते हैं।
जी। हम्म।
आज भी वही कर रहे हैं, हमारे पास भी आया हुआ है और हम चूंकि नहीं पहुंच पा रहे हैं, लेकिन एक चीज जरूर मैं कहना चाहूंगा क्योंकि जो जीत हुई है निश्चित तौर पर ये एनडीए की जीत है और हमने हमेशा से ही कहा था जो कि bjp और एनडीए की।
हम्म। जी, ठीक है, एनडीए की जीत आप इसे बता रहे हैं। सौरभ दुबे जी, प्रधानमंत्री आज मुखातिब होंगे। 2014, 2019 और बीच के विधानसभा चुनाव की विक्ट्री के बाद जैसे मुखातिब होते थे, आज भी कुछ वैसी तस्वीर आप उम्मीद कर रहे हैं? वही आतिशबाजी होगी, फूलों की बारिश होगी, वही शोर शराबा होगा या कुछ अलग होगा?
नहीं देखिए, अगर वही बात होती, वही चीजें होती तो प्रधानमंत्री अब तक वहां पर आ चुके होते।
जी
ठीक है, थोड़ी सी जो है जो उनका लक्ष्य था उससे पीछे रहे हैं, तो उसको लेकर के निश्चित रूप से विचार और विमर्श जो है वो भारतीय जनता पार्टी के अंदर चल रहा है।
हम्म
और आगे चूंकि सरकार बनानी है, महत्वपूर्ण विषय सरकार बनाने का है, तो उसके लिए ज्यादातर वो बैठकें कर रहे हैं।
हम्म
अभी जिस प्रकार से हमने देखा नड्डा जी के घर बैठकें चल रही है, लेकिन मुझे हंसी आती है विपक्ष के लोग जो संविधान की दुहाई देते थे, अब वो अभी से डिप्टी सीएम, डिप्टी पीएम का जो ऑफर कर रहे हैं।
हम्म हम्म
अब आप बताइए, दो सौ, दो सौ पैंतीस वाले को ऑफर करेंगे पहले, या पहले 200 जो है जिनकी दो सौ नब्बे सीटें आएंगी उनको ऑफर करेंगे?
ठीक है, लोधी लोधी जी से बात कर लेते हैं। ठीक है, लोधी राकेश रा, राकेश राजपूत जी, अब भी आप कोशिश में हैं कि सरकार बना लेंगे, उधर तो 274 हो चुका है जीत, 290 तक पहुंचते दिख रहे हैं।
देखिए, इसमें कोई दो मत नहीं है। हर आदमी सरकार बनाने के लिए कोशिश करता है।
हाँ।
और जैसे कि अभी आपके चैनल पे ही दिनेश शर्मा जी कुछ कह रहे थे, ज्ञान बांट रहे थे, वो कह रहे थे कि अब इंडिया गठबंधन सत्ता के लिए कुछ भी करेगा। मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि आप मुझे बताइए, जब 2014 में इलेक्शन लड़ रहे थे तो आप लोग क्या नारे दे रहे थे कि 15 लाख अकाउंट में आएंगे किसान?
हम्म अरे 14 से 24 हो गया, 24 के भी नतीजे आ गए, अब तो बात हो रही है सरकार बनाने को लेकर।
नहीं, मैं मैं उसी पे आ, आप ही आप ही आप ही की मैं मैं आप ही की मैं आप ही की बात का जवाब देना चाहता।
ठीक है, लौटेंगे आप सभी के पास, आप सभी बने रहे हमारे साथ।